नमस्कार दोस्तों सुआगरे अब सभी का तिकिराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज किस वीडियो पर मैं आपको बता हूँगा कि कैसे आप अपने MI 10i पर DSLR camera setting कैसे कर सकते हैं ठीक है तो दोस्तों यहाँ पर DSLR camera पर होते क्या क्या है वो आप पहले जान दीजेगा उसके बाद दोस्तों यहाँ पर समझेगा कि आपको setting किस परकार से करना है कैसे आपको DSLR camera का view मिलेगा आपके photos पर ठीक है तो आज के इस वीडियो पर हम यही चीज़ बात करने वाले तो दोस्तो अगर आपको भी जानना है कैसे यह सेटिंग आप कर सकते है पोसिविली वाइस तो आप वीडियो को पुरा जरू देखना वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकोन को क्लिक जरू कर लेना यही आपको ओनलाइन पेसा कामाना है तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा किसी भी problem के regarding पर आप हमें Twitter पर follow करके message जरू करें तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तो सबसे पहले तो दोस्तो यहाँ पर मैं अपना camera को open कर लेता हूँ और यहाँ पर दोस्तो मैं आपको setting बता रेता हूँ ठीक है तो यहाँ पर दोस्तो मैं आपने एक दूसरे mobile पर view ले रहाओ फोन का ठीक है तो दूसरे जो mobile उसका view ले रहाओ तो यहाँ पर दोस्तो आपको सबसे पहले तो करना क्या है आप portrait mode को select कीजिए और दोस्तो DSLR पर होता क्या है background blur होते है camera quality अच्छे होते है camera का focus अच्छा रहते हैं ठीक है तो वो होते है DSLR camera settings और दोस्तो ऐसा नहीं कि सभी device, सभी DSLR की camera के background जो है blurry होते है ऐसा नहीं है वो दोस्तो सेटिंग के वज़े से ऐसा होते हैं तो अगर आप सेटिंग करते हैं DSLR पर तो दोस्तो आपको blur background मिल जाते हैं ठीक उसी तरह आपको अगर blur background चाहिए DSLR camera के setting के साथ तो आपको ये portrait mode select करना होगा क्योंकि दोस्तो portrait mode ऐसा mode है जो कि आपको background blur में ही दिखाए देगा आपको बस tap करना है आपने photo के उपर में और focus करवा देना है ठीक आप देख सकते हैं जैसे कि ये picture जो यहाँ पर दिखाए देर है ये भी DSLR से लिया गया है तो ठीक इसी तरह से आपका picture यहाँ पर निकलेगा ठीक है सबसे पहले तो आपको ये setting portrait mode पे डलना है उसके बाद आपका जो यहाँ पर AI system है उसको on कर लेना है ठीक है AI camera को on करना है three dots पर click करना है camera frame rate को जो है आपको full पे set करना होगा ठीक है camera frame को full पे set करें उसके बाद दोस्तों आपको filter बगएरा एड़ करना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं ठीक है कुछ आपके जो photo quality उसमें beauty आ जाएगा filters आपको यहाँ पर मिल जाएगा तो आप दोस्तों यहाँ पर देख सकते किस तरह का आपको filter चाहिए वह आपको यहा काम का चीज़ यहाँ पर मिल जाते हैं तो आच्छी बात है तो दोस्तों open करती है यहाँ पर एक चीज़ दिखिया मुझे यह mode focus and shoot इसको enable करना ना भूले ठीक है यह आपको बहुत मदद करेगा जब आप DSLR camera यहाँ पर setting कर रहे हैं क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आपका जो आप यूज कर लिजे ठीक है यहाँ पर वीडियो को लंबा ना करते हुए मैं आपको सिंपल से समझा रहा हूँ और दोस्तों अगर आप इस device को यूज करते हैं ठीक है तो उसमें दोस्तों आपको बहुत क्लेरिटी मिल जाएगा camera के अंदर पर ठीक है आप एक बार दोस्तों यहाँ पर DSLR के बेग्राउंड जैसा चाहिए अगर आपको दोस्तों नॉर्मल बेग्राउंड चाहिए तो दोस्तों 48 Megapixel को भी यूज कर सकते हैं इससे काफी अच्छा क्वैलिटी आपको मिल जाते हैं आपके फोन पे ठीक है 48 Megapixel आल्ट्रा वाइट एच्डी इस ओन यानि कि आल्ट्रा वाइट केमरा एंगल से आप पूरा पिक्चर को क्लिक कर सकते हैं ठीक है तो आप यह भी यूज कर सकते हैं अगर आपको नॉर्मल पिक्चर क्लिक करना है वह भी DSLR मोड पे तो दोस्तों यह सेटिंग आपको मिल जाते हैं इसको यूज करके सेटिंग है तो इस प्रकार से दोस्तों आप दिरे दिरे करके पूरा सेटिंग समझ जाओगे सीख जाओगे और आपको शौट अच्छे अच्छे मिलना शुरू हो जाएगा आपके दिवाइस पर ठीक है तो आज के इस वीडियो पर बस इतने केमरा इंप्रूफ मेंन के ल करके जाओगे के दिरे करता से प्रेट एंपके जाओगे करा दोवस्तों आपके कराओगे और आंपके जाओगे कर रख़दादू मेंन के दिवाईस का फर इस प्रिवागे हैं आपके